Hello friends, welcome back to my channel. I hope आप सब अच्छे होंगे। आप सबके साथ जो वीडियो आज शेयर करेंगे उसमें हम बात करेंगे किचन से निकलने वाले कचरे से हम कैसे पौधा लगा सकते हैं। तो आइए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। जो लोग मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे मेरे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो आइए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं और कैसे किचन से निकलने वाले कचरे से हम पौधा लगाते हैं वो आप सबके साथ शेयर करते हैं। कुछ पौधे मैंने पहले लगाए हुए हैं, देखिए वो बहुत अच्छी तरीके से चल रहे हैं। तो आइए कचरे में पौधा कैसे लगाते हैं वो आप सबके साथ शेयर करते हैं। ये हमारा किचन से निकलने वाला कचरा है। इसमें मटर के, गोभी के, आलू प्याज के सभी तरीके के छिलके हैं, जिनसे हम आज पौधा लगाना बताएंगे आपको। इस किचन से निकलने वाले कचरे के साथ ही साथ हमने ये गोबर की खाद को भिगो करके पानी रखा हुआ है और उसके साथ ही साथ हमने रखा हुआ है फंजीसाइड पाउडर और थोड़ी सी मिट्टी, क्योंकि ये फंजीसाइड पाउडर इसलिए ज़रूरी है कि हमारे पौधे में हम कचरे में लगा रहे हैं पौधा तो कोई फंगस ना लगे। तो इस फंजीसाइड पाउडर को इस मिट्टी में हम डाल लेंगे, कम से कम चम्मच भर पाउडर डाल करके और अच्छी तरीके से हमें इसे मिला लेना है। पौधा लगाने के लिए गमला चाहे आप प्लास्टिक का ले लीजिए या मिट्टी का या सीमेंट का, कोई भी चलेगा। हमने नीचे इसमें कपड़ा डाला हुआ है, आप चाहें तो इसमें कोई ठीकरा वगैरह या दिया हुआ भी रख सकते हैं। और उसके बाद हम इसमें डाल रहे हैं ये कचरा। कचरे से हमको आधा गमला भर लेना है और इस कचरे में हमको सब्जियों के छिलकों के साथ-साथ फलों के छिलके भी हम डाल सकते हैं। जो मिट्टी हमने ये तैयार की है, इस मिट्टी में हमने डाला हुआ है फंजीसाइड और थोड़ी सी हमने इसमें गोबर की खाद भी पहले से मिलाई हुई है। थोड़ी सी खाद डालनी है, ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमने गोबर की खाद को भिगो करके पानी तैयार किया हुआ है, वो पानी ही इसमें हम डालेंगे। उस पानी को डालने से ये होगा, जो इसमें नीचे ये अपने छिलके डाले हुए हैं ये जल्दी गल जाएंगे और जल्दी खाद बनेगी। इसमें मिट्टी जो हम डाल रहे हैं वो हमको कम से कम दो इंच मिट्टी डालनी है। दो इंच मिट्टी हमको उसके ऊपर डाल लेनी है और उसके बाद पौधा लगाना है। ये पिटूनिया का पौधा है जो हम नर्सरी से लाए हैं, वो इसमें हम लगाने वाले हैं। आप कोई कटिंग अगर आपने लगाई हुई है तो उसको भी आप लगा सकते हैं, वो भी बहुत अच्छी तरीके से चलेगी। हमने एक कटिंग भी लगाई हुई है कचरे में, वो भी आप सबके साथ शेयर करेंगे। और हमने कुछ नर्सरी से ला के पौधे लगाए हैं, वो भी बहुत अच्छी तरीके से चल रहे हैं, उनको भी मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी। इस तरीके से पौधा लगा लीजिए और साइड साइड में ये मिट्टी डाल
मिट्टी में आप फंजीसाइड पाउडर ज़रूर डालिए और फंजीसाइड नहीं है तो आप हल्दी पाउडर डाल लीजिए, क्योंकि फंगस ना लगे इसलिए हमें फंजीसाइड पाउडर ज़रूर डालना है।
और हम जो पानी डालेंगे वो हम पानी डालेंगे इसमें गोबर की खाद का जो भीगा हुआ पानी है, उससे हमारा कचरा जल्दी गल जाएगा और नीचे खाद जल्दी तैयार हो जाएगी। इस तरीके से हमारा पौधा लगा लेना है और इसको हमें रखना है किसी ट्रे में। ट्रे भी ऐसी रखिए जो इसमें पानी नीचे अच्छे से इकट्ठा हो।
इसमें जो नीचे पानी निकलेगा वो पानी भी बहुत पावरफुल होता है, इसलिए उस पानी को निकाल करके आधा पानी वो ले लीजिए और आधा पानी सादा मिला करके आप अपने पेड़ पौधों में डाल दीजिए। इससे आपके पेड़ पौधे भी बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ करेंगे। ये दोनों पौधे मैंने लगा दिए हैं और ये ट्रे ज़रूरी है इसके नीचे, दोनों में ट्रे ज़रूर लगाइए क्योंकि इससे नीचे कचरे से पानी निकलेगा। तो आप सबको अपना अपडेट भी दिखाते हैं जो हमने पौधे लगाए हुए हैं उनका। इस गुलाउदी को भी हमने तीन चार महीने पहले लगाया था और इसी तरीके से कचरे में लगाया था। देखिए इसमें कितने अच्छे तरीके से फ्लावर आ रहे हैं और पौधा भी हमारा स्वस्थ है। और एक हमने एक कनेर लगाया था, कटिंग से इसको भी हमने ग्रो किया था और ये कटिंग भी हमने कचरे में ही शिफ्ट की है और ये भी बहुत अच्छी तरीके से चल। तो आप लोग भी इस तरीके से मिट्टी कम होने पर कचरे में पौधा लगा सकते हैं, इससे मिट्टी भी कम लगती है और आपका पौधा भी लग जाता है। आई होप आप सबको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं किसी अन्य टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।